निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 22,541 पे, जो कल के क्लोज से लगभग 880 पॉइंट्स ऊपर आज मार्केट गया है। मैंने कल आपको अगर याद होगा तो मैंने आपको कहा था कि 22,600 से लेके 22,523 ये एक पूरा रेंज है सेलर्स का। जब तक मार्केट इसके ऊपर ना जाए मार्केट में बाइंग नहीं आएगी। जितने लोगों ने मेरा कल वीडियो देखा होगा उन लोगों को पता है, एतबार है, एक बार आप जाके कल का चेक कर सकते हैं। मार्केट आज गैप अप ओपन हुआ और वहां से मार फिर मार्केट नीचे भी आया और ध्यान से देखिए मार्केट कहां तक गया था। मार्केट एग्जैक्टली 22,600 के पास से मार्केट वापस आया। ये मैंने किस बेस पे कहा था? बात सिर्फ इतनी नहीं है कि मार्केट आज ऑल टाइम हाई लगाया, नहीं, मार्केट का जो ऑल टाइम हाई इससे पहले लगा हुआ था, होता ये कि मार्केट अपना एक बफर लेवल लेके चलता है। बफर लेवल का मतलब होता है जहां पे कॉल राइटिंग हुआ है उससे 50 पॉइंट 100 पॉइंट और ऊपर तक यहाँ पे वो लोग इंतजार करते हैं कि मार्केट अगर इसके नीचे तक रहता है तो हम यहाँ पे प्रेशर डालेंगे मार्केट पे। मतलब मान लीजिए कि अगर 22,500 पे कॉल राइटर सबसे ज्यादा है तो ये जब तक मार्केट 22,650 तक नहीं जाएगा तो ये कॉल राइटर यहां से हटेंगे नहीं। ये सोचते कि यहां तक अगर मार्केट रह जाता है हम पूरी कोशिश करेंगे कि मार्केट को नीचे ले जाए। हुआ क्या, आज मार्केट गैप अप ओपन हुआ और यहां से फिर मार्केट नीचे उनको आना पड़ा। हाँ, पूरी तरीके से मार्केट नीचे नहीं आया, उसका मेन कारण उसका मेन कारण चार दिन का कंसोलिडेशन, चार दिन का जो हाई लगा था मार्केट उसके ऊपर गया और मार्केट फिर नीचे भी आया, दोबारा फिर बुलिश होकर मार्केट वापस चला गया, क्योंकि यहाँ पे पूरे पुट राइटर्स भरे हुए थे जो मार्केट को एक अच्छा मोमेंटम के साथ मार्केट को ऊपर लेके गया। अब आगे की कहानी क्या, सवाल आता है ये, देखिए मार्केट ने अपना ऑल टाइम हाई बना लिया है। जब जब मार्केट ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया है, अगर लगातार दो कैंडल रेड बनता है तो मार्केट में दोबारा सेलिंग आती है। इस बात को आप याद रखिएगा। दो बार में से एक बार मार्केट का आज हाई लग चुका है। अब बात क्या आएगी कि अभी कल अगर फिर से दूसरा एक रेड कैंडल अगर बन जाता है तो हमें एक उम्मीद रहेगी कि मार्केट दोबारा फिर से एक करेक्शन के मोड में आएगा और ये वाला जो करेक्शन होगा ये बहुत तेज वाला करेक्शन नहीं हो सकता। उसके पीछे दो तीन कारण आप सबसे पहले समझ लीजिए। ये स्टेशन वाइज आएगा। पहला स्टेशन होगा यही लेवल, इस लेवल तक मार्केट आ सकता है और उसके बाद एक बड़ा फॉल आएगा जो मार्केट को सीधा सीधा यहाँ पे 21,900 के पास ले जाएगा। आपको लग रहा है कि मार्केट अभी 22,600 के पास है, मैं 21,900 की बात कर रहा हूं, बहुत दूर की बात कर रहा हूं, लेकिन चीज ऐसे ही देखा जाता है मार्केट में। मार्केट का हमेशा जब तक आप स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, मार्केट का ऑल टाइम हाई, मार्केट का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देख के जब तक आप काम, ये एक दिन का काम नहीं है। आपको ये याद होना चाहिए कि आपको कब बाय करना है, कब सेल करना है।
ये इंट्राडे की ही बातें हैं। जब तक हमें यह पता नहीं होगा कि मार्केट में आज बाइंग आएगी कि सेलिंग आएगी, वो डिपेंड किस पे करता है, मार्केट के खुलने पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल, आज अगर मार्केट फिर से उसी जगह से शुरू होता है, मैं बात कर रहा हूं पिछले चार दिनों के हाई का, अगर मार्केट इसके नीचे ही शुरू होता तो मैंने आपसे पहले भी कल भी कह के रखा था, आप अगर ट्रेड नहीं करेंगे बहुत बच जाएंगे, बहुत ज्यादा बच जाएंगे, क्योंकि मार्केट इसी रेंज के अंदर रहने वाला है, तो आपका एसएल हिट होगा ही होगा, मार्केट में ना मोमेंटम होगा ना मार्केट का प्रीमियम बढ़ेगा। लेकिन मैंने साथ में यह भी कहा था कि मार्केट अगर इस ये जो चार दिन का जो हाई लगा है इसके ऊपर अगर खुलता है, मार्केट में मोमेंटम भी रहेगा, मार्केट ऊपर भी सस्टेन करेगा। मार्केट ने आज वही किया। हाँ, शुरुआती दौर में मार्केट बिल्कुल शानदार तरीके से नीचे आया, फिर मार्केट बुलिश भी हो गया, क्योंकि बुलिश होना ये तय था। मार्केट बहुत ज्यादा यहाँ पे बाई बायर्स के कंट्रोल में, मार्केट आज से बायर्स के कंट्रोल में नहीं है, मार्केट बायर्स के कंट्रोल में लगभग इस लेवल से है, 21,650 के लेवल से मार्केट बायर्स के कंट्रोल में आ गया है। सेलर्स के कंट्रोल में कब आएगा? आप अगर ध्यान से देखेंगे तो इतने दिनों में ये इतने सारे, लगभग दो हफ्ता हो गया, सिर्फ दो कैंडल अगर आप देखेंगे तो रेड बना है, बाकी सबके सब मार्केट ने ग्रीन ही बंद किया है। अब सवाल आता है कि मार्केट अगर ऊपर जाता है, अगर ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट भी देता है, ब्रेकआउट तो हो चुका है, लेकिन ब्रेकआउट को हम पूरी तरीके से कब मानेंगे, जब मार्केट यहाँ पे और एक ग्रीन कैंडल क्लोज करेगा हाई के ऊपर। एक तो हाई देखिए लग चुका है, एक ग्रीन कैंडल अभी अगर मार्केट यहाँ पे बनाता है तो मार्केट में पॉसिबिलिटी होगी कि मार्केट धीरे धीरे करके आपको फिर तेईस हजार तक जाएगा और फिर तेईस हजार के ऊपर भी जा सकता है, तेईस हजार तीन सौ, तेईस हजार दो सौ। लेकिन इन सब लेवल्स पे आज बात करना बहुत ज्यादा मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि मार्केट को हमको अगले दो दिन बहुत क्लोजली और माइन्यूटली मॉनिटर करना पड़ेगा कि कल, कल का मार्केट कैसा होगा, शुक्रवार का मार्केट कैसा होगा, क्या मार्केट सस्टेन कर पाएगा ऑल टाइम हाई को, या मार्केट कल के दिन आज के हाई के ऊपर जाके क्लोज देगा, ये देखने वाली बात होगी। ऑप्शन चेन में जाके देखेंगे। फिलहाल कॉल राइटिंग और पुट राइटिंग की स्थिति अभी क्या बना हुआ है। मार्केट का अगर सबसे ज्यादा राइटिंग देखेंगे तो 22,600 पे ही सबसे पहले आपको दिख जाएगा, जो 29,000 सिर्फ यहाँ पे पुट राइटर्स है। और यहाँ पे अगर कॉल राइटर्स की बातें होगी तो मार्केट में आपको शानदार कॉल राइटर्स दिखेगा लगभग 2,11,000। पर इनके मुकाबले में आज अगर आप देखिए बहुत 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 फर्क पड़ेगा मार्केट अगर कल गैप अप ओपन होता है। ये जितना भी राइटिंग है ना, ये कल सब हवा हो जाएगा। अगर मार्केट कल 50, 70, 80 पॉइंट भी मार्केट कल गैप अप ओपन हो जाता है, क्योंकि मार्केट अपना 600 का रेंज क्रॉस कर चुका होगा और मार्केट जैसे ही 600 का रेंज क्रॉस करेगा, मार्केट में हम ये सारे जितने भी कॉल राइटर्स हैं हम इनका एसएल हिट होते हुए कल ही देखेंगे और ये सारे के सारे कल निकल जाएंगे आपके पुट राइटिंग में। इसलिए हम बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में अभी बंधे हुए हैं। और यहां से अगर आप और आगे बढ़ेंगे 650, 700, 750, आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ज्यादा से ज्यादा सिर्फ और सिर्फ कॉल राइटिंग दिखेगा। ये तो ये तो नियम है, मार्केट जितना आपको ऊपर जाता हुआ आप मार्केट पहुंचा नहीं है तो आपको वहां पे सिर्फ कॉल राइटिंग ज्यादा दिखेगा। अब बारी आती है कि आपको नीचे का सपोर्ट, सबसे पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अगर हमको कहीं देखना है तो सबसे पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें कहां दिखता है, वो बिल्कुल तुरंत आपके आंखों के सामने सबसे पहले यही दिख जाता है, वो है 22,450। ये क्या है 22,450? 22,450 आपका स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट गुजर रहा है वही है ये। 22,450 के ऊपर मार्केट जब तक रहेगा मार्केट में बड़ी सेलिंग नहीं आएगी। वही मैं आपसे कह रहा था कि 22,450, 22,500 और इसके नीचे वो तो स्ट्रॉन्ग बड़ी सेलिंग वो आएगा आपके 22,600 के बाद या 22,600 तक जाके, माफ कीजिएगा 21,600 तक जाके मार्केट वहां से दोबारा बुलिश हो सकता है। तो हम बहुत आगे की बात ना करते हुए अगर हम सीधे सीधे मुद्दे की बात करें तो मार्केट का अभी का जो रेंज हमें दिख रहा है, अगर कल गैप अप नहीं होता है मार्केट तो सीधा सीधा 22,600 और नीचे 22,450। मार्केट का शुरुआत का जो ट्रेडिंग होगा 12 बजे से पहले मार्केट इस 250 पॉइंट के अंदर मार्केट कल सीमित रहेगा, इस बात को आप याद रखिएगा। 250 पॉइंट के अंदर अगर आप दिमाग लगा के ट्रेड कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी। अब ये 250 में भी एक क्लॉज है। 250 में कौन सा क्लॉज है? 250 में क्लॉज है कि पिछले चार दिन का अगर हाई देखेंगे तो वो था 22,523। मतलब मार्केट कहां से रिवर्स करेगा? 22,523 या 500 के पास से रिवर्स कर सकता है। मार्केट में बायर्स एक्टिव है तो मार्केट आपको जब जब मौका मिलेगा आपको बाय ऑन डिप अगर करेंगे तो सबसे बेहतर आपके लिए वही होगा। अभी हम थोड़ा सा और आगे चलेंगे, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे जाके मार्केट को थोड़ा सा और ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे। अब हम आ गए हमारे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, इस चीज को ध्यान से देखेंगे तो मार्केट अभी भी लगभग 18-19 तारीख से मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करता हुआ जा रहा है, जैसे कि बैंक निफ्टी में भी बिल्कुल वैसा ही है। अब आप कहेंगे कि आज मार्केट गैप अप ओपन हुआ, अच्छी बात है, वहां से अगले एक घंटे के अंदर मार्केट फॉल भी किया, तो फिर इस ट्रेंड लाइन को फॉल नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर क्यों गया? सवाल आएगा। ये सवाल आपका बिल्कुल वाजिब है, लेकिन थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया कि 22,450 पे सबसे ज्यादा पुट राइटिंग ऑलरेडी होके है, तो यहाँ पे बायर्स ऑलरेडी बहुत स्ट्रांग पोजीशन में बैठे हैं, तो मार्केट का वो तो इंतजार ही कर रहे थे कि मार्केट बस यहाँ पे आए, कंसोलिडेट करे और हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट को भेज दें और मार्केट यहाँ से फिर से एक बार स्ट्रॉन्ग तरीके से मार्केट बुलिश हो जाए। अब बात करेंगे इस ट्रेंड लाइन को हटा के आज के हाई और आज के लो के बारे में, तो चीजें आपको कल बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा ट्रेड को लेने के लिए। अब हम नीचे का भी क्लोज का लो का ले लेते हैं, ये हमने लो भी ले लिया है। अब देखिए मार्केट को ध्यान से, पूरे दिन भर का अगर आप आज दारूमदार देखेंगे, मार्केट का ट्रैवलिंग पॉइंट्स देखेंगे, वो लगभग 300 पॉइंट का है। मार्केट दिख रहा है 80 पॉइंट सिर्फ मार्केट ऊपर गया है, लेकिन आज पूरे दिन भर में मार्केट ने जो हलचल मचाया था वो लगभग पूरा 300 पॉइंट का था। अब ये 300 पॉइंट तो पूरे के पूरे कवर करना ऑलमोस्ट नामुमकिन है किसी की वजह से। लेकिन अब बात आती है कि कल का क्या हो सकता है। कल देखिए मार्केट किसी भी कारण से, मार्केट अगर कल गैप अप ओपन भी होता है, याद रखिएगा हाई को टच करके मार्केट जरूर नीचे आ सकता है। यहाँ पे सेलर्स बैठे हैं, इस बात को याद रखिएगा। तो नो ट्रेड जोन कहाँ हमारे लिए बन सकता है? नो ट्रेड जोन बन सकता है, सीधी सीधी बात है, आज का क्लोज और आज का हाई 22,541, 22,600, मार्केट इस बीच में कहीं पे भी शुरू हो, बेहतर होगा कि आप ट्रेड ना ले। हाँ, मार्केट 22,600, 610, 620 तक जाके मार्केट दोबारा नीचे आ सकता है गैप अप होने के बावजूद भी, तब आप यहाँ पे एक पुट का ट्रेड ले सकते हैं, अदरवाइज थोड़ा वहां पे रिस्की काम हो जाएगा। हाँ, यहां से मार्केट जैसे ऊपर को ये हाई टच करके फिर नीचे आ रहा है तो यहाँ पे हम एक बार पुट ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसका अगर उल्टा करेंगे, मार्केट अगर गैप डाउन ओपन होता है, कहीं ना कहीं अगर किसी भी जगह से गैप डाउन होता है, तो जब तक मार्केट 22,300 के लेवल को टच ना करे, बेहतर होगा कि आप ट्रेड ना ले, क्योंकि मार्केट यहाँ पे दो तरीके से काम कर सकता है। सबसे पहला तरीका, मार्केट जैसे गैप अप, माफ कीजिएगा, गैप डाउन अगर खुलता है तो ये एरिया ऑलरेडी बायर्स का है, तो मार्केट यहाँ से दोबारा बुलिश होने का बहुत ट्राई करेगा। तो आप मार्केट को गैप डाउन होते हुए देख के पहले पुट लेके बैठ जाएंगे, आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, इस बात को याद रखिएगा। मार्केट जब तक आज के क्लोज के पास ना आए तब तक आप ट्रेड मत लीजिएगा। ये कंफ्यूज करने वाला मार्केट, कल का मार्केट बहुत कंफ्यूज करने वाला होगा अगर आज के हाई और आज के क्लोज के बीच में मार्केट कहीं भी खुलता है तो कल का मार्केट बहुत कंफ्यूज करने वाला होगा। हाँ, मार्केट बहुत सीधा साधा स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा अगर मार्केट आपको कल गैप अप ओपन होता हुआ दिखे। पर गैप अप ओपन होना के मतलब ये नहीं है कि मार्केट में मार्केट रॉकेट बनेगा, नहीं। मार्केट जब जब ऑल टाइम हाई पे पहुंचा है, मार्केट का मोमेंटम, मार्केट का पेस छोटा होते जाता है, क्योंकि यहाँ पे बायर्स भी डरते हैं, सेलर्स भी डरते हैं कि वो कितने क्वांटिटी में सामान खरीदे, कितने क्वांटिटी में मार्केट वहां पे अपना पैसा लगाए, ताकि, क्योंकि यहाँ पे दोनों असमंजस में रहते हैं, इसलिए वहां पे बाइंग सेलिंग कम होती है। तो इसलिए मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है, सबसे पहले याद रखिएगा अपने क्वांटिटी को कम से कम रखिएगा, टारगेट छोटा सा छोटा रखिएगा, क्योंकि इसी से ही आपका कल पैसा बचने वाला है। अगर आप ये छोटे-छोटे रणनीति को नहीं अपनाएंगे, हो सकता है कि आपका पैसा कल बहुत जगह से कल माइनस हो जाए।
बहुत बार होगा कि कल मार्केट गैप अप ओपन होगा और फिर वहां से फिर मार्केट हाई की ओर नीचे आने की कोशिश करेगा। ये एक जगह होगा मार्केट यहां से रिवर्स करने का। ये जगह आपके लिए बाय ऑन डिप बहुत अच्छा साबित होगा, क्योंकि मार्केट जब इसको रिटेस्ट करने के लिए आएगा तो यहाँ पे बायर्स बहुत कसी तादाद में आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको बायर्स बहुत एग्रेसिवली बाइंग करेंगे कल। शुरुआत में नहीं, गैप अप होने के साथ साथ बाइंग नहीं आएगी। मार्केट अगर रिटेस्ट करने के लिए वापस आता है हाई के पास, यहाँ पे आके मार्केट आपको एक अच्छा खासा पैसा देने के लिए मार्केट तैयार रह सकता है। इन छोटी-छोटी बातों को थोड़ा सा ध्यान देंगे, मार्केट आपको कल अच्छा खासा एक ट्रेड दे सकता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।